नमस्कार दोस्तों मेरो यूटूप चेन है हैस्टैं में जय करें आपका स्वागत है दोस्तों है दोस्तों आज हम लेकर आए है जो और लूर्मी एंटे-सी विकैंसी आइए उसका रिजीनिंग का्ष नंबर टू है कुलॉक घड़ी एंटी पीसी की ब्रदैंसी आई है उसका लेक्षिन नमबर टू है कुलॉक चत्र देखेंगे और उनको समझने को से सीखने कोसिश करें उसमें कुछ भी टृक की ब्रीज जरूरत नहीं है बिल्कुल सिंपेल है आप एक बार देखेंगे और आप बिल्कुल कभी भी जिन्गरी पर नहीं भूलेगे थेकर दोस्तों चलिए शुरू करते हैं कि टैज नंबर बन देखते हैं कि सबसे पहले तो टैज नंबर जो बन है कुश्चन सबसे पहले हम लोग बेशिक समझते हैं जैसे घड़ी है अब देखिए घड़ी में यहां से देखिए यहां पर कितने खाने होते हैं एक दो तीन चार पांच खाने होते हैं तो पूरा घड़ी कितने मिनिट के देखेंगे यह तो फूरी अगर चोटी वाली सुछ बड़ी वाली सुछ चली यह यहां से पूरा चक्कल लगाईए तो कितने मिनिट हो जायगी मिनिट की बात कर रहा हैं पूरा सर्क्ल कितने होता है अगर देखें शाट मिनट बराबर तीन सो साट अगर एक मिनट लिका लें तो तीन सो साथ अपॉन साथ इसको काटेंगे चैन चैन तो एक मिनट बराबर कितना आ गया चैन तो क्या आए एक मिनट में कितनी डिगरी कौन बंत है एक मिनट वे छे डिगरी कौन बंत है अब देखिए इस बाद हम लोग भासा वाली कुश्यन देखते हैं उनको समझेने की कोशिस करेंगे इसकी जरूरत पढ़ेगी बीचे इसले मैंने इसको बताया आपको बासा वुच्टे कि पहला कुश्यन बनता है कि 24 गंटे और 12 गंटे वाला कुश्यन में घड़ी की सुईयां कितनी वार एक ही सीधी रेखा में होंगी एक ही दिसा में होंगी एक ही पंक्ती में होंगी इस दोनों से एक ही दिसा में एक ही पंक्ती में 12 गंटे में कितनी बार मिलती है 12 गंटे में कितनी बार मिलती है इसके बास कुश्यन अगला आता है कि सीधी रेखा में विपरी सीधी रेखा ऐसी ऐसी तो यह वाला कुश्यन आता है कि 11 गंटे मैं कितनी बार मिलती है तो इसका भी आंसर कितना है 12 गंटे मिलती है यानगारी होती है गड़ी की परवासा के द्वारा ये कुष्चन आते हैं इसके बाद हम लोग टाइप्स कितने प्रतार के टाइप्स बनती है पहला टाइप्स का कुश्चन है हम दों देखते हैं पहला कुश्चन है तीन वच कर 40 मिनिट पर मिनिट पर घड़ी की सुईयों के बीज कि घड़ी की सुईयों के बीज के बीज के बीज कितने डिगरी का कौन बनेगा डिगरी का कौन बनेगा और देख इसमें कुश्च क्या रहा है जो घंटे वाली और मिनिट वाली सुईये इसमें कितने डिगरी का कौन बनेगा यही पूच रहा है तो हमें कोश्च भी नहीं करना है यह घंटे वाली सुईये इसमें 30 का कोना जानटेवाली स्हुम्हें पर इसके बाद जो मिनिट वाली स्हुम्हां इसमें 11 वटे-टू-का काशुकुम्हा करना है त्रहल करना सिद्धी का इसको काटेंगी 20 वर करना जाएगा और 12 रॉनी यह गाल रॉल्ग नों का यह इन दोनों का दफ्रेंस आयेगा इन दोनों का यह हमारा क्या हो यह हमारा आंसर होया अगर यह आंसर जो हमारा आंसर आया है अगर यह आंसर 180 से अधिक हो तो 360 से घटा देखे हैं कुछ नहीं करना है घंटे वाली सोई में कित्के गुणा करना है थीस का गुणा करना है और दोनों कर दो फ्रेंस निकाल देना है वह हमारा क्या हो जागा वह है आंसर यह टाइपस नंबर एक बनता अब यह आप आप देखते हैं मिलो जैसे अगला कुश्चन है इसी टाइपस का अगला एक और देखते हैं कुश्चन मिल्डा है कि पांच वचकार 40 मिनेट हो रहा है पांच वचकार 40 मिनेट पर कितने डिगरी के कोण बनेंगा कोण निकालना है कितने डिगरी कोण निकालना है पांच वचके 40 मिनेट होजी आपस में कितने फुला करना है 30 का अगला और जो मिनेट वाली सोई होसमें कितने फुला करना ग्यारा वर्टे तूट अगला करना यह देखें तो बीस ग्यारों दुनी येदेट अगर दोनों कतर नीका नहीं निकाने कितने हो जाएगा है सथा हो जाएगा है क्या आजाएगा हमारा आंसर हो जाएगा इसका प्रेजिन देखने है अब तैज न्मबर 2 देखते हैं अब लोग अगला कुश्चन है अगला कुश्चन है एक बाद दो वजे के पीच एक बाद दो के पीच घड़ी की दोनों सुईया कब एक साथ होई एक बाद दो वजे के पीच घड़ी की सुईया कब साथ होई एक बाद दो वजे के घड़ी की सुईया कब आपसे मिलेगी कब आपसे मिलेगी या एक साथ होगी बाद देगी यह ज़े खाद लेक्स कि भाद दो वजे की बाद और दो बजे के थी बीजिए एक दो वजे की मिलेगा पीटां करना यह एक और दो की बाद कर रहा है तो आमके कहा मैं कुछ एक आदेगा पाद के यह क्यों सुद्धी होगा अब हमें कुछ निहीं करना इक फॉर्मूला याद रखना से सब्सक्राइब कर लागा कि पिलस एक्स्ट्रा ऐग्स्ट्राइब ऐस फॉर्मूले में घड़ाई उसको पूर्ट करना है इत्छिए थाउग कि बात करना क्या हुए कि यहां से देखिए बारा से अगर हम एक तक चलाएंगे क्या मिनट होगा यहां से कितना मिनट हो जाए पांच मिनुट को इसमें रखना है पांच प्लस पांच अपॉन क्या रहा तो क्या जाएगा बजएगा कितने एक बचकर यहां से वाधा कि आने क्यों अब्रें पांच आँएगा आफ यहां से पाद की जिया तो कितना यह यह तो यह क्यूंकि एक के बीच बजेंगी तो एक तो रखी लिया हमने वही तो इसके बाद इसको सुलूशन करेंगे पांच सही पाज़ोटें 11 यह हमारा आंसर है इसी टाइक पर एक और नेक्स्ट केश्चन देखें लोग पांच बजे के लिए चार बाप पांच कब आपस में मिलेंगी के लगा चार और पांच बजी हमने के बता है हमें कुछ नहीं करना है घड़ी है घड़ी बना दी इन्ने की दोस्तों हमने यह गड़ी बना दी अब आँ चार यह बचता है हँ ठीक है अब यहां 12 से कॉंट गरें चार तो कितने मिनट हुए 20 मिनट हुए ना 12 से 5 10 15 20 मिनेट हुए ना तो वह ही 20 मिनट हुए इस पर रखना वही फर्मूल आपने बता है क्सा फर्मूल अ भांश्टरा ग्यारा में उसी फॉर्मोले में 20 मिनिट को रखना है रखेंगे क काटेंगे हैं साही नोगटे घ्यार्ह एक यह वह ना दीस और एक प्यक्वाइक प्यक्ति नोगटे कितने बचकर चार अचयां 5 बाद मिलेगे यह आपस ने चार बचकर तो क्या स्सक्राइब कर दो कि साइब डेक वहरा नश्य वैक्वाट ध्य। टाइप से नंबर थिरी देखते हैं लोग लेश्क कुश्यन है साथ पा आठ बजे के बीच के बीच कब घड़ी की सुईयां एक सीधी रेखा हूँ साथ पा आठ बजे के बीच कब घड़ी की सुईयां एक सीधी रेखान रहूँगी रेखान मैं हूँगी देखिए दोसरों कुछ नहीं करना मैं साथ पा आठ बजे के बीच कब घड़ी की सुईयां एक सीधी रेखा हूँगी किसमें एक सीधी रेखा में हूँगी आप देखिए यह हमने बना ली घड़ी अतनी साथ आठ बजे के बीच आठ से क्या है कुछ भी मतलब नहीं है कुछ भी मतलब नहीं है साथ यह बजे गया है माल लिए मिनट वाली सुईया यह घंटे बाली जो कुछ भी माल लिए साथ बज़ गया है आप माल लिजी जैसे हमने कहा है है यह आपर यह हंनोगी यह है अकर इसकी सीधी और मतला भी मिलकुल अगर आंकर यह साथ बज़ गया साथ यह सीधी रेखा लाइं तो काऊ हो जाएगा एक पर हो जाएगी सीधी रेखा यही तो पूछ न वार्ड के पीच कब गड़ी के सुझ एक सीधी रेखा में होगी तो मतर्ब इसी फॉर्मूल ने हमने बताए एक ही फॉर्मूल ने पर पूरी घड़ी हो जाएगी यहां पर रखें कितनी में चलाएं इन्हें पांच प्लस पांच अपॉन ग्यारा कि दोस्तों अब इसको करेंगे तो क्यों है पांच सही पांच वट्टे कितनी बचकर साथ बचकर आप क्यों कि आठ से तो मतलब है नहीं है साथ बचकर पांच सभी फांच वोटे ग्यारा में घड़ी कि दोनों से हैं एक सीधी रेखा होंगे अगर हम कहा देते हैं अधिन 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 आपके लिए यह से दिरेखा को बतले ठीक है नेस्ट टाइम टेक्टियों लोग टाइस नुम्बर पॉर कि अधिन अधिन गड़ी में साथ बचकर बत्तिस मिन अधिन धुश्य ने घड़ी में साथ कित्तोर साथ बचकर बत्तिस मिन अधिन संत Siem भी में घुश्य ने कितने ख़त व्यक्तव यह व्यां है कि बता है दरपणवाल इतनी वी सवाल होते हैं यसे गड़िवेज सात बचके के इतना हुरा बत्तिस मिनटोरा एक इतना होसके वारा से तो और ब्स दरपण के लिए क्या करना है बारा से पूरे बारा बजाकर 11 बच के साठ मिनिट हो रहा है यह 12 बजने है ना पूरे तो साथ वरत्र उसका ऐसी से मैं से क्या कर देए ज़िए जाएक यही क्या जाएगा दस मैं से दो गए आठ एक कईरी यही 4 बनाफ पूट नमचाट टू से गता है किसके गटा गता तो गता है तो गता हो तो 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 13 दो गता देगी सक्षच से गटा देगी सिर्फो मरत आंसा जाएंगे तो हमारा नसार आजा कि यह मैट किया जाएगा 10 मच कर 60 मिनिट ठीक है ठीक है तोस्तों यह हमारा tussen और चोब इस गाएगा तो तो किसले करना है और निचे से कटा ना अगरी तो उसको ग्यारा साथ से कटाना है इतना ध्यान रखना है अब इसके इसके बचाए बाटर वाद में कुछन है जैसे बाटर में तीन बच कर 42 निट हो रहा है अब हमें करना क्या है इसका बाटर में निकालना है बाटर में तो बाटर में वेच के लिए क्या करते हैं एक बाटर में नकालने हैं 10 में से दो गया 8 1 करी 5 13 में से 5 कितने बचएगा आठ वन करी 4 जाए 18 चीए हमारे कि वाटर में नकालने के लिए इसके बाटर की इमें बाटर प्रिदिम नकालने के लिए किससे बचाएं 18-30 से बचाएं ठीक दोस्तों जितने बीट टैप्सक्री को फुर्शन थे पॉश्चन बता दिए इसका नेक्स टॉपिक डालेंगे बिलर रेलेशन को सकता है और और भी हो सकते हैं इससे पूश्चन बनते हैं यह हर एक्जामिन पूश्चन आते हैं उसी दिए पूश्चन दालेंगे कि मेरे वीडियो देखने लिए आपका बहुत बहुत धन्वाब